अब महौल बन चुका है और इर्फान तारीख खान तुम्हारे लिए जमीन तयार है आईए तश्रीफ लाईए एक बार फिर आप सबको शुक्रिया गाईज मैं इर्फान तारीख खान और पहली गजल है कि सब कहते हैं पत्थर दिल है सब कहते हैं पत्थर दिल है उस पत्थर के अंदर दिल है सब कहते हैं पत्थर दिल है उस पत्थर के अंदर दिल है अपनी मर्जी से जीता है अपनी मर्जी से जीता है मजभ से भी कटर दिल है अपनी मर्जी से जीता है मज़भ से भी कटर दिल है गर दुनिया है विश्टा प्याला गर दुनिया है विश्टा प्याला तो मेरा भी शंकर दिल है गर दुनिया है विश्टा प्याला तो मेरा भी शंकर दिल है चहरे को क्या देख रहे हो चहरे को क्या देख रहे हो चहरे से भी सुन्दर दिल है मेरे शेर की इसमत क्या है जिस मकलम है पेपर दिल है और इसी साथ एक अगली गजल के वो दिखने में बहुत सीधी लगी थी जुबा उसकी मगर कैची लगी थी उठाने में गिरे थे जिसको सारे वो दुनिया तो हमें हलकी लगी थी चुपाती थी गम अपने वो हसी में वो औरत भी हमें जूटी लगी थी चुपाती थी गम अपने वो हसी में वो औरत भी हमें जूटी लगी थी किसी का रंग उतरता जा रहा था किसी का रंग उतरता जा रहा था किसी के हाथ में महनी लगी थी बहुत शुक्रिया कि किसी का रंग उतरता जा रहा था किसी के हाथ में महनी लगी थी मैं क्या करता मेरा लहजा यही था अशीनी भाई, मैं क्या करता मेरा लहजा यही था, गुजारिश भी उसे धमकी लगी थी, हमारी चाल पर क्यों हस रहे हो, हमारे पाउं में गोली लगी थी हमारी चाल पर क्यों हस रहे हो, हमारे पाउं में गोली लगी थी, वो दिन भी आएगा जब सब कहेंगे, गजल इर्फान की अच्छी लगी थी थैंक यू सो मच और इसी के साथ एक आखरी घजल और फिर आप सब की अजाज़त के, जहां पर आदमी इनसान होगा, जहां पर आदमी इनसान होगा, वही पर ही कहीं भगवान होगा, फरिष्टा बन के जो बहका रहा है, यकीनन वो कोई शैतान होगा, फरिष्टा बन के जो बहका रहा है, यकीनन वो कोई शैतान होगा, महब्बत में ये अंधा हो गया है, मुहबत में ये अंधा हो गया है बहुत जल्दी ये दिल कुर्मान होगा मुहबत में ये अंधा हो गया है बहुत जल्दी ये दिल कुर्मान होगा इशारों की जबां से खुल के बोलो समझने में जरा आसान होगा इशारों की जबां से खुल के बोलो समझने में जरा आसान होगा कहूंगा नजम ऐसी रो पढ़ेंगे कहूंगा नजम ऐसी रो पढ़ेंगे पलट कर आएगा उन्वान होगा कहूंगा नजम ऐसी रो पढ़ेंगे पलट कर आएगा उन्वान होगा खामोशी ये गवाई दे रही है खामोशी ये गवाई दे रही है कि अब जो आएगा तुफान होगा खामोशी ये गवाई दे रही है कि अब जो आएगा तुफान होगा गजल पढ़कर समझ जाएंगे सारे गजल पढ़कर समझ जाएंगे सारे कि लिखने वाला तो इर्फान होगा Thank you so much Thank you so much